नमस्ते मेरे खामिश्रा अपने कीचन में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं बनाओंगी पालक की नए स्वाद में सब्जी अगर हमारी रेस्पी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल ऑईकॉन दबाना ना भूने ताकि मेरी रेस्पी सबसे पहले पहले मैं अपनी सामगी बताऊंगी मैंने एक बुंडी पालक लिया है या आधा किलो 500 ग्राम बोलिये और इसे साफ करके मैंने अच्छे से धो लिया है दो प्याज मैंने बारी की से काटा है दो उबली हुई आलो मैंने छील के छोटे-छोटे चुकडों में काट लिया है थोड़ा सा अधरब घिस लिया है दो हरी मिर्च काटी है थोड़ासा लैसुम और मेथी या धा-धा चममश फोड़ने के लिए चममश गरम मसाला थोड़ा सा हीग प्रनाने के लिए राई का तेल अगर आप राई तेल नहीं खाते हैं तो किसी भी तेल में बना सकते हैं ले एक ग्लास और उसी में अपना पालक में रग दोंगे पालक को में ढखना नहीं है मुझे खुले में ही पालक को पकाना है खुले में पालक पकता है तो कलर भी अच्छा रहता है और स्वाद बहुत अच्छा होता है पालक हमारा उबल गया है, गैस बन करूँगे मैं, अब इस पालक को मैं एक भगोने में मैंने बावल में इस बावल में मैंने ठंधा पाने लिया है एकदम, उस पाने में आप पालक को निकाल के धोना है, ठंधा पाने से मैंने धो लिया है, अब इसे छान के सीधा में मिक्सर में पीस लोगी, देखिए हमारे पालक का कलर से पालक की हराही का हराही है, खुले में जब आप पालक पकाएंगे तो पालक का कलर भी अच्छा रहेगा और स्वाज भी बहुत अच्छा होता है, उसे तु पलक मैंने पीस लिया है, अब मैं बनाऊंगे सबसीज, दो से तीन चम्मत तक मैंने इसमें राई का तेल डाला है, अंदास से ही मैंने डाला है, जीरा अ मेथी का जो मैंने लिया है, वो फोर्नी डालूँगी, पोर्नी को हमेरे जलाना नहीं है, तुरंत उसी के साथ हमें, डालूँगे लेसुन, फिर डालूँगे अधरक, अब मैं डालूँगी प्याज, हमारा गयस काज मेरियम है, अब बिरे जीरे हमें इसे भूना, अब प्याज डालने के बाद, मैं डालूँगी मेर्चे, क्योंकि मेर्चे तेल में डाल दे ही है, तो काला हो जाता है, छोटा चम्मच से मैंने एक चम्मच हिंग डाला है, प्याज को में ज्यादा लाल नहीं करना है, मीडियम ही रहे, अब मैं इसके साथ डालूँगी अलू, आलू को मैं दो मिनट तक इसे भूचना है, अलू हमारा भून के हो गया है, अब प्याज इदी, अब मैं इसे में डालूँगी, छोटा चम्मच है हमारा, तो चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है, एकदम small चम्मच है, medium चम्मच वाले से एक चम्मच दो मिनित मसाले कोली पकने दूझाए, इसमें आप मठर भी आपको पसंद हो, मठर भी डाल सकती है अब मैं इसे में डालूँगी अपना पाला मैंने पालक डाल दिया है, गैसका अच हमारा मीडियम है, हमें पानी जरा भी नहीं डालना है इसमें, बहुत ही टेश्टी सब्जी होती, कितना सुंदर कलर है, एक चम्मज मैंने छोटा नमक डाला है, अब दो मिनटी से हमें उभालना है, हमारी सब्जी तयार हो जाएगी हमारी पद गई है, अब मैं इसे सब करूँगी, गैसको मैंने बंद कर दिया, बंद गई हमारी पालक की सब्जी, मैंने परोस लिया है, इसे चावल, जीरा राइस, और रोटी, पराठा के साथ परोसें, बहुत ही टेश्टी होती है, आप भी बनाईए, खाईए, हमारे कोमेंट सेक्सर में लिख भेजिए, जल लाटूंगी, किसी नए रेसिपी के साथ, थेंक यू,